हेलो एवरीवन, तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे Verb का part-2। Verb का पार्ट 1 हमने अपलोड कर दिया है, जिसमें पढ़ाया गया था Verb का डिफिनीशन और उनके फॉर्म्स के बारे में, जैसे कि उसके कितने पार्ट होते हैं, जैसे इंट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव, मॉडल Verb और ऑक्सिलरी Verb. इन, इन सारे के, के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं। अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, अगर कोई आपसे पूछ दे कि Verb हमें finite और Non finite verb के फॉर्म्स में बताइए, तो आप लोग क्या अभी तक पढ़े हैं? सिर्फ उनके मॉडल ऑक्सिलरी Verb, ऑक्सिलरी Verb और उसके बाद ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव, लेकिन आप अभी तक finite और इन Non finite verb के बारे में नहीं जानते हैं। तो चलिए आज उसी के बारे में हम लोग स्टडी करेंगे। तो देखिए Verb, Verb मतलब क्या होती है? क्रिया। क्रिया, इसका हमने डिफिनेशन क्या लिखवाया था? A verb is a word used for saying something about some person or thing. ये क्या है? किसी व्यक्ति या वस्तु के बारे में कुछ कहता है। क्या है? कहता है। तो देखिए ये हमारी Verb की डिफिनीशन हो गई। इसमें हमारा क्या होता है? कुछ करने या फिर होने को बताया जाता है। हमने होने को क्या कहा था? बी फॉर्म में, बी फॉर्म में, और करने को हमने क्या कहा था? ये हमारा क्या है? ट्रांजिटिव, इंट्रांजिटिव Verb में सब हमारे आते हैं। मेन Verb जिसे कहते हैं वो हमारे किस में आते हैं? मेन Verb वाले पार्ट अलग हो गया, करने वाले का और होने वाले का बी पार्ट होता है। तो देखिए ये क्या है हमारा, हम लोग इसको किस फॉर्म में पढ़ेंगे? finite और इन Non finite verb के रूप में इसे पढ़ेंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या है, finite verb मतलब जिसमें टेंस के रूल लगते हैं वो, वो सब हमारे क्या है? finite verb. और Non finite verb मतलब क्या होता है, उससे आप लोग देखिएगा, उसमें टेंस के तो रूल लगते हैं। Non finite verb कहाँ से आते हैं? हमारे finite verb से निकल कर ही हमारे कहाँ आते हैं? Non finite verb. और Non finite verb क्या है हमारे? Infinitive, Gerund और Participle. अब आइए पहले हम finite verb के बारे में पढ़ते हैं। finite verb में मैंने क्या कहा, जिसमें टेंस के रूल लगते हैं वो सब हमारे क्या है? finite verb. जैसे ही प्लेस क्रिकेट, वह क्रिकेट खेलता है। ही रैन फ्रॉम बैंक, वह बैंक से भागा। वी आर वीपिंग, हम लोग रो रहे हैं। He has sung a song, वह गाना गा चुका है या फिर गाना गाया है। She is my best friend, वह मेरी क्या है? घनिष्ठ मित्र है या फिर अच्छी दोस्त है। अब देखिए इज हमारा क्या है? एक बी फॉर्म वाला है। इस ये हमारा क्या है? बी फॉर्म में हम लोग इज एम आर का यूज करते हैं। ये भी हमारा क्या, ये हमारा क्या है? हेल्पिंग Verb है।
और ये क्या है हमारे, ये भी हेल्पिंग Verb है और ये क्या है हमारा मेन Verb का थर्ड फॉर्म है। तो मैंने क्या कहा, जिसमें टेंस के रूल लगते हैं वो हमारे सब क्या होते हैं, finite verb. अब आइए Non finite verb के बारे में पढ़ते हैं। Non finite verb हमारा क्या होता है कि हमारा finite verb से निकल के ही आता है, जिसमें हमने पढ़-, पढ़ा है अभी उसके बारे में तीन पार्ट, Infinitive, Gerund और Participle. तो पहले हम लोग Infinitive पढ़ेंगे। Infinitive क्या होता है, ये Verb के फर्स्ट फॉर्म से पहले अगर हम लोग टू लगाते हैं तो वो हमारा क्या बनता है, Infinitive बनता है। अधिकतर यह नाउन का कार्य करता है तथा हिंदी में अगर इसका अर्थ निकालते हैं तो जो वाक्य का अंत होता है, जो इसके अंत, जो क्रिया का अंत होता है उसमें क्या आता है, ना ने नी आते हैं। यह Verb से स्वतंत्र होता है, अर्थात नाउन तथा पर्सन कर्ता के नंबर और पर्सन के अनुसार नहीं होता है। इसका मतलब क्या है, यह हमारा नाउन पर्सन के नहीं, नंबर पर्सन के अनुसार कार्य नहीं करता है। तो देखिए क्या है, जैसे मैंने बताया कि इसमें हम लोग जब पढ़ते हैं तो ना ने नी आता है। तो इसका एक एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे है, I play to sorry I like to play football, मैं फुटबॉल खेलना, इसमें ना आया ना क्रिया में ना, मैं क्रिकेट खे सॉरी फुटबॉल खेलना पसंद करता हूँ, तो ना आया यहाँ पर। आगे देखिए, शी वांट्स टू गो, वह जाना चाहती है, क्रिया है जाना चाहती है, तो जाना आया ना यहाँ पर भी, तो ये हमारा क्या है, Infinitive. और Infinitive बनता कैसे है, हम लोग क्या करते हैं, हेल्पिंग Verb से पहले किसका प्रयोग करते हैं, टू का। हेल्पिंग Verb से पहले, सॉरी मेन Verb से पहले क्या करते हैं, टू का प्रयोग करते हैं। मेन Verb से हेल्पिंग Verb रॉन्ग निकल गया मेरे मुँह से। तो क्या है यहाँ पे मेन Verb से पहले हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, टू का। और मेन Verb क्या होगा, Verb का फर्स्ट फॉर्म। देखिए, और देखिए ये भी तो हमारा लाइक मतलब पसंद करना, ये भी हमारा एक क्रिया है, लेकिन पसंद इसमें ना नहीं आ रहा, जिसमें हमारा ना आएगा उस Verb के फर्स्ट, उस Verb के पहले हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, टू का, तब जाके हमारा क्या बनता है, Infinitive. जैसे दे लाइक्ड, लाइक मतलब ये पसंद, पसंद करना होता है। उसके बाद प्ले फुटबॉल, अब क्या है, वे क्रिकेट सॉरी फुटबॉल खेलना पसंद करते थे, यहाँ पे लाइक्ड है। अब देखिए यहाँ पे ये हमारा है खेलना पसंद, अब इसमें ना ने नहीं आया, अब यहाँ पे ना ने नहीं आया, इसलिए इसके पहले हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, टू का, तब क्या बनेगा हमारा Infinitive. तो I hope आपको Infinitive समझ में आ गया होगा। जिस Verb में हमें पढ़ने में हिंदी में अगर पढ़ते हैं तो उसमें ना आता है, उस मेन Verb के पहले मेन Verb का फर्स्ट फॉर्म लगेगा, उसके पहले हम लोग टू का यूज़ करते हैं तो हमारा क्या बनता है, Infinitive. और इसे पढ़ने में क्या आता है, ना ने नी आता है।
आगे देखिए क्या है Gerund. Gerund ये हमारे किसमें आता है, जैसे कि हम लोग पढ़ते हैं, पढ़ेंगे present indefinite tense, past इंडिफ sorry present continuous, past continuous और परफेक्ट कंटिन्यूअस पढ़ते हैं, तो उसमें हम लोग क्या लगाते हैं, I N G. Just same वही है। देखिए क्या है, Gerund Verb के फर्स्ट फॉर्म में आई एन जी जोड़ने से बनता है तथा वह Infinitive की भांति नाउन का कार्य करता है तथा हिंदी में अर्थ निकालने पर नाने नहीं आता है। ये क्या है, इसमें भी हिंदी में अगर हम लोग अर्थ निकालेंगे तो नाने नहीं आएगा, लेकिन Gerund बनाना हो तो हम लोग क्या करेंगे, Verb के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाएंगे। जैसे एक एग्जांपल देखिए यहाँ पे, स्मोकिंग इज बैड हैबिट। क्या है, स्मोकिंग यानी कि धूम्रपान करना। धूम्रपान करना, देखिए इसमें करना है तो इसमें हम क्या लगाएंगे, आईएनजी। क्या है, बैड हैबिट यानी कि बुरी आदत है। आई लाइक टू वॉकिंग, मुझे चलना पसंद है। चलना, देखिए इसमें भी ना आया तो हम लोग क्या करेंगे, इसमें आईएनजी लगाएंगे तभी हमारे क्या बनेगा, Gerund. और Verb के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाने से हमारे क्या बनता है, Gerund. My hobbies is collecting coins, मेरी हॉबी क्या है, सिक्कों को इकट्ठा करना। इसमें सारे में पढ़ने में क्या आ रहा है, ना ने नी, तो ये हमारा इसमें आईएनजी लगाएंगे तो क्या बन जाएगा, Gerund. आगे देखिए Participle. Participle क्या है, यह क्रिया का वह रूप है जो Verb और एडजेक्टिव दोनों का कार्य करता है। हिंदी में निकालने पर इसका अर्थ क्या आता है, कर, करके, करता हुआ शब्द आते हैं। जैसे देखिए अगर इसमें हम लोग प्रेजेंट Participle में देखेंगे तो क्या है, इसमें Verb के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाते हैं। अगर हम लोग Participle पढ़ते हैं, अगर वो Verb के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाते हैं तो हमारा क्या है, प्रेजेंट Participle है। देखिए जैसे कि I found the child sleeping, मैंने बच्चे को सोता हुआ पाया। सोता हुआ, जैसे यहाँ पे देखिए करता हुआ है ना, सोता हुआ पाया, तो इसमें क्या निकला, ता हुआ का अर्थ आया, आया इसमें लास्ट में, तो वो है क्या, प्रेजेंट Participle. आगे देखिए हमारा पास्ट Participle, इसमें एग्जाम्पल दिया गया है, the rotten eggs were thrown away, जो क्या है, सड़े हुए अंडे हैं, फेंक दिए गए। अब गए हैं, गए तो मतलब क्या है हमारा पास्ट में, अगर वहीं पे है लग जाता, यहाँ पे, यहाँ पे आर हो जाता तो क्या होता हमारा ये प्रेजेंट Participle में हो जाता। तो ये क्या है हमारे, इसमें क्या हमारा होता है, Verb के थर्ड फॉर्म का यूज होता है। आगे देखिए क्या है, परफेक्ट Participle. परफेक्ट Participle इसमें क्या है, हैविंग के साथ Verb के थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। जैसे है example, having sold his old house, पुराना घर बेच दिया अपना। Ram bought a new one, और उसने एक नया घर खरीदा। अब देखिए इसमें हैविंग के साथ किसका यूज़ हुआ है, सोल्ड का, तो ये सोल्ड क्या है हमारा, सेल का थर्ड फॉर्म है। तो आई होप आपको जो Verb का हम लोग Non finite verb और finite verb के फॉर्म में पढ़ रहे थे वो समझ में आ गया होगा। तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ में बेल का आइकन प्रेस करें ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए।